Find the area bounded by x-axis and the curve given by x equal to a sin t and y equal to a cos t, ठीक है, फॉर t का वैल्यू जीरो से लेकर पाई तक, फॉर t zero to पाई। तो देखो ये जो curve लिखा हुआ है x equal to a sin t और y equal to a cos t, ये दोनों जो curve है ये पैरामीट्रिक इक्वेशन लिखा हुआ है, मतलब t parameter है तो पैरामीट्रिक इक्वेशन दिया हुआ curve का और इसका area फाइंड करना है। एक तो तरीका है कि इसको हम लोग एक्स वाई में इक्वेशन फाइंड कर लेंगे, पैरामीटर हटा के एलिमिनेट करके तब area फाइंड कर सकते हैं। और एक हम लोग डायरेक्ट area फाइंड कर सकते हैं। डायरेक्ट देखो डायरेक्ट शॉर्टकट होता है। डायरेक्ट area फाइंड करने के लिए लिखेंगे area, area equal to, area bounded है ना, तो area इक्वल टू, अब देखो t का वैल्यू जीरो से लेकर पाई तक दे दिया है ना, तो t का वैल्यू जीरो से लेकर टी का वैल्यू जीरो से लेकर पाई तक, और यहाँ पे लिखेंगे हम लोग y इंटू डी एक्स, ठीक है। अब देखो y और dx सबको t के टर्म में रिप्लेस करना है, तो अभी हम लोग लिमिट नहीं लिखते तो भी चलेगा, तो y इंटू डी एक्स है। अब इसको t के टर्म में रिप्लेस करेंगे तो उसके बाद यहाँ वैल्यू हम लोग t का लिमिट रख देंगे। y मतलब कितना हो जाएगा, a cos t हो जाएगा, ठीक है, और dx, तो अगर x equal to a sin t है तो dx equal to कितना होगा, a और sin t का cos t into d t, तो dx के प्लेस पे लिख देंगे a into cos t into d t। अब t का वैल्यू लिख देंगे जीरो से लेकर पाई तक जितना दिया हुआ है। अब इसको बस सॉल्व कर लेना है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ए स्क्वायर बाहर आ जाएगा और जीरो से लेकर पाई तक, और यहाँ पे हो जाएगा cos square t into d t, ठीक है, cos square t into d t. देखो ए स्क्वायर का a square, cos square t है ना, तो इसका होता है one plus cos two t by two, ठीक है, और जीरो से पाई तक इंटीग्रेट करना है इंटू डी टी, तो ए स्क्वायर बाई टू तो बाहर आ जाएगा और वन है ना, तो वन का इंटीग्रेशन यहाँ पे डी टी है तो वन का टी हो जाएगा, प्लस कॉस टू टी का होता है sine two t by two. अब लिख देंगे जीरो से लेकर पाई तक, तो अगर हम लोग पाई रखेंगे तो यहाँ पे पाई हो जाएगा और साइन टू पाई का वैल्यू जीरो माइनस जीरो रखेंगे तो जीरो पर सारा जीरो हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा pi a square, pi a square by two. तो pi a square by two जो हो गया यही हो गया area, तो स्क्वायर यूनिट्स। इस तरीके से पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट वाला area फाइंड करना होता है।